Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 26 जुलाई और आज के इस वीडियो में हम 26 जुलाई से रिलेटेड करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं इन सभी को कवर करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस ये कब मनाया गया है, यानी कि नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 23 जुलाई को। और ये 23 जुलाई को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि देखिए इसी दिन यानी कि 23 जुलाई 1927 को इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी, जो कि पहले एक प्राइवेट कंपनी थी, उसने बॉम्बे स्टेशन से देश में अपना पहला रेडियो प्रसारण शुरू किया था। देखिए अभी मैंने बताया है कि ये पहले एक प्राइवेट कंपनी थी, लेकिन 1 अप्रैल 1930 को जो इंडियन गवर्नमेंट है इस कंपनी को अपने हाथ में ले लिया और इसका नाम कन्वर्ट करके कर दिया इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस। कब किया? 1930 में। इसके बाद इसके 6 साल बाद यानी कि 1936 में फिर से इसका नाम बदला गया और नाम बदल कर कर दिया गया ऑल इंडिया रेडियो, जिसे आप AIR भी कहते हैं। तो देखिए इसी के स्थापना दिवस के रूप में ये मनाया जाता है 23 जुलाई को नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे। अच्छा, ऑल इंडिया रेडियो का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में। अब देखिए हम जुलाई मंथ के अन्य इंपॉर्टेंट डेज डिस्कस करें तो 15 जुलाई को मनाया गया है वर्ल्ड यूथ स्किल डे, यानी कि विश्व युवा कौशल दिवस। 18 जुलाई को मनाया गया है international day of Nelson Mandela और 20 जुलाई को मनाया गया है वर्ल्ड चेस डे, यानी कि विश्व शतरंज दिवस। नेक्स्ट है, हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक यानी कि IOB के नए MD और CEO ये कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता। और पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता ये किनका स्थान लेंगे? तो ये स्थान लेंगे कर्णम सेकर का। यदि हम बात करें इंडियन ओवरसीज बैंक की तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 10 फरवरी 1937 में। और हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई में। अब देखिए यदि हम बाकी के दो ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में जो रमेश बाबू है ये बनाए गए हैं करूर वैश्य बैंक के नए MD और CEO और इन्होंने स्थान लिया है PR शेषाद्री का। और अब इंडियन ओवरसीज बैंक के MD CEO ये बन गए हैं पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने 3D प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन का सफल परीक्षण किया है? तो ये परीक्षण किया गया है रसिया के द्वारा। और इसका नाम क्या है? तो ये है MGTD 20 और ये 3D प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन है। और देखिए इस नई टेक्नोलॉजी से जो मेन इंजन है तो मेन इंजन के एलिमेंट्स के उत्पादन में जो टाइम लगता था वह समय लगभग 20 गुना कम लगेगा और इसकी लागत में भी लगभग 2 गुना से अधिक की कमी आएगी। और ऐसा ही 3D प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन इसका परीक्षण किया है रसिया ने, जो कि सफल रहा है।
तो आप मैप में देख सकते हैं, ये है रशिया। रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। करेंसी है रूबल। रशिया की संसद ये है ड्यूमा। प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिशुस्टिन और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। देखिए, विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर इसे लॉन्च किया गया है रशिया के द्वारा। ये कुछ समय पहले ही की बात है। और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था, केवल दो ही कंट्रीज हैं जो कि यूरोप महाद्वीप में भी स्थित है और एशिया महाद्वीप में भी स्थित है। तो देखिए, एक तो है रशिया, दूसरा मैंने आप लोगों को बताया था तुर्की। तुर्की का जो सबसे बड़ा शहर है जिसका नाम क्या है? इस्तांबुल। तो ये बॉर्डर शेयर करता है एशिया के साथ भी और यूरोप के साथ भी। मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि जो एशिया वाला पार्ट है, एशिया वाला पार्ट ये कहलाता है अनातोलिया, जबकि यूरोप वाला पार्ट ये कहलाता है थ्रेस। एक और चीज़ आप याद रख सकते हैं, जो एशिया वाला तुर्की है, यानी कि तुर्की का वो वाला पार्ट जो एशिया के अंतर्गत आता है और वो वाला पार्ट जो कि यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत आता है, इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है और स्ट्रेट का नाम क्या है? बॉस्पोरस स्ट्रेट। तो इसका नाम भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में टाटा ए आई ए लाइफ लिमिटेड ने अपना नया एमडी और सीईओ ये किसे नियुक्त किया है? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं नवीन ताहिलानी। और नवीन ताहिलानी इन्होंने किनका स्थान लिया है? तो इन्होंने रिप्लेस किया है ऋषि श्रीवास्तव को। देखिए, यदि हम बात करें कि टाटा ए आई ए ये क्या है, तो यहाँ पर ए आई ए इसकी फुल फॉर्म बनती है अमेरिकन इंटरनेशनल एश्योरेंस। और देखिए, टाटा सन्स और ए आई ए ये दोनों ही संयुक्त कंपनियां हैं, जिसमें कि यदि हम बात करें कि जो टाटा सन्स हैं इसकी हिस्सेदारी इस कंपनी में है 74%, जबकि जो बाकी का 26% हिस्सा है ये है अमेरिकन इंटरनेशनल एश्योरेंस का। और देखिए, Tata A I A life insurance limited जो है इसे 2001 में लाइसेंस मिला था भारत में संचालन करने के लिए। तो ये भारत में एक्टिव है 2001 से, 2001 से ये अपना काम कर रही है। और इसी के नए एमडी और सीईओ ये बने हैं नवीन ताहिलानी। अब देखिए, यदि हम बाकी के दो ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में जो पीसी कोंडपाल है ये बनाए गए हैं SBI जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ, जबकि अश्विनी कुमार तिवारी ये बनाए गए हैं SBI कार्ड के नए एमडी और सीईओ। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में विदेश मंत्रालय में सचिव पूर्व के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भी हाल ही में बन गई है रीवा गांगुली दास। और रीवा गांगुली दास इन्होंने किनका स्थान लिया है? तो इन्होंने रिप्लेस किया है विजय ठाकुर को। अच्छा, रीवा गांगुली दास इनका नाम आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा क्योंकि ये कुछ समय पहले तक बांग्लादेश में इंडिया की हाई कमीशन थी, लेकिन इनका स्थान अभी किसने लिया है? तो इनके स्थान पर नियुक्ति की गई है बांग्लादेश में विक्रम दुरई स्वामी की। इनके बारे में मैंने आप लोगों को कुछ दिन पहले ही बताया था। तो विदेश मंत्रालय में सचिव के रूप में यानी कि सचिव पूर्व के रूप में नियुक्ति कर दी गई है रीवा गांगुली दास की। यदि हम बात करें विदेश मंत्रालय की तो प्रेजेंट टाइम में हमारे विदेश मंत्री कौन हैं? तो ये हैं एस जयशंकर।
एस जयशंकर, जो कि गुजरात से राज्यसभा सांसद हैं, ये तो है विदेश मंत्री। विदेश सचिव कौन है? तो ये है हर्षवर्धन श्रृंगला। और हर्षवर्धन श्रृंगला, इन्होंने कुछ समय पहले स्थान लिया है विजय केशव गोखले का। तो विदेश सचिव बने हैं हर्षवर्धन श्रृंगला। इसके पहले जो हर्षवर्धन श्रृंगला थे, ये थे अमेरिका में इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर। अब ये विदेश सचिव बन गए हैं तो अमेरिका में इनके स्थान पर जो इंडिया के एम्बेसडर हैं वो कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं तरनजीत सिंह सिंधु। यदि हम बात करें अशोक मलिक की, तो इन्हें भी हाल ही में विदेश मंत्रालय में नीति सलाहकार यानी कि पॉलिसी एडवाइजर के रूप में अपॉइंट किया गया है। अब देखिए यहाँ पर विदेश मंत्रालय की बात की ही जा रही है, तो यहाँ से आप कुछ कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। जैसे कि यदि आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली महिला विदेश मंत्री कौन थी, तो ये थी सुषमा स्वराज जी। और इनका नाम मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इन्हीं के नाम पर अभी हाल ही में तीन जगहों के नाम बदले गए हैं। पहला तो ये है कि जो प्रवासी भारतीय केंद्र था, इसका नाम बदलकर कर दिया गया है सुषमा स्वराज भवन। दूसरा आप लोगों को ये याद रखना है कि जो विदेशी सेवा संस्थान था, इसका नाम बदलकर किया गया है सुषमा स्वराज विदेशी सेवा संस्थान। साथ ही तीसरा आप लोगों को ये याद रखना है जो अंबाला बस स्टैंड था, इसका नाम भी बदल कर किया गया है सुषमा स्वराज बस स्टैंड। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में आईएसए समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सतासीवां देश ये कौन बना है? तो ये भी हाल ही में बन गया है निकारागुआ। देखिए निकारागुआ के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। यहाँ से इंपॉर्टेंट है आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस। और ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए ये पहला संधि आधारित अंतर सरकारी संगठन है जिसका जो हेडक्वार्टर स्थित है ये स्थित है भारत में, और भारत में भी कहाँ? गुड़गांव हरियाणा में। अब देखिए इसे मैं आप लोगों को थोड़ा डिटेल में बता देती हूँ। आप लोगों ने कोप 25 तो ज़रूर सुना होगा, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जो कि आयोजित किया गया था स्पेन की कैपिटल मैड्रिड में। ये कुछ समय पहले ही आयोजित किया गया था। वैसे ही चार साल पहले आयोजित किया गया था कोप 21। कब आयोजित किया गया था? 2015 में। और ये कहाँ आयोजित किया गया था? फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। और यही जो कोप 25 रहा था, इसी कोप 25 के दौरान जो भारत है और फ्रांस है, इन दोनों ही देशों के द्वारा आईएसए पहल की शुरुआत की गई थी, यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस की पहल शुरू की गई थी। और देखिए इस पहल का टारगेट क्या है? तो देखिए इसका टारगेट ये है कि वर्ष 2030 तक, ये ईयर आप ज़रूर याद रखेंगे, 2030 तक 1000 बिलियन यूएस डॉलर की राशि को जुटाकर जो भी इसकी मेंबर कंट्रीज रहेंगी, यानी कि जो भी कंट्रीज आईएसए की मेंबर रहेंगी, उनकी मांग के लिए भावी सोलर एनर्जी, इसका उत्पादन और भंडारण किया जा सके। और यही है आईएसए समझौता, जिस पर हस्ताक्षर करने वाला सतासीवां देश बन गया है निकारागुआ।
देखिए, इस क्वेश्चन से आप एक चीज़ कनेक्ट कर सकते हैं। इसी सोलर अलायंस के क्षेत्र में काम करने के लिए वर्ष 2018 में भारत के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी और फ्रांस के जो राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रॉन, इन दोनों को ही संयुक्त रूप से यूनाइटेड नेशन के द्वारा champion of the earth award से नवाजा जा चुका है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट है निकारागुआ। तो आप मैप में देख सकते हैं इसकी लोकेशन, ये है नॉर्थ अमेरिका, ये है साउथ अमेरिका। तो ये है निकारागुआ। आप ये देख सकते हैं निकारागुआ, इसकी कैपिटल क्या है? तो ये है मानागुआ। करेंसी क्या है? तो ये है निकारागुआ कॉर्डोबा। और प्रेसिडेंट कौन है? तो ये है डेनियल ऑर्टेगा। देखिए, अभी मैंने बताया है ये है नॉर्थ अमेरिका, ये है साउथ अमेरिका और दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है पनामा स्ट्रेट। और यदि आप लोगों से पूछा जाए कि नॉर्थ अमेरिका की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो ये है रॉकी। और यदि पूछा जाए कि सर्वोच्च शिखर कौन सा है, तो ये है माउंट मैकाले। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में ब्रिक्स सीसीआई के नए सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं साहिल सेठ। देखिए, ब्रिक्स तो आप सभी जानते हैं, ये सीसीएआई ये क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म बनती है chambers of commerce and industry. और ये एक ब्रिक्स का ही एक मूल संगठन है जो कि ब्रिक्स में वाणिज्य और उद्योग को बढ़ावा देता है और 2012 में ये स्थापित किया गया था। अब यदि हम बात करें ब्रिक्स की, जो कि पांच देशों का एक संगठन है, ये पांच देश है कौन-कौन से? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। इन पांच देशों का संगठन है जिसकी स्थापना हुई थी 2009 में। ब्रिक्स से ही रिलेटेड आप कुछ कनेक्ट कर सकते हैं। अभी हाल ही में यानी कि नवंबर 2019 की बात है, जो ग्यारहवां ब्रिक्स समिट रहा था, ये कहाँ रहा था? तो ये रहा था ब्राज़ील की कैपिटल ब्राज़ीलिया में, जिसमें कि भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। जबकि जो ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की बैठक रही थी, इसमें भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया था प्रहलाद सिंह पटेल ने। तो ये आप याद रख सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर अपॉइंटमेंट की बात की ही जा रही है, तो यदि आप अदर ऑप्शन को डिस्कस करेंगे तो हाल ही में जो अशोक लवासा है, जो कि भारत के चुनाव आयुक्त थे, इन्हें कुछ समय पहले ही एशियन डेवलपमेंट बैंक में उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। यदि हम बात करें सुमित देव की, तो इनकी नियुक्ति अभी हाल ही में एनएमडीसी यानी कि नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के चेयरमैन के रूप में की गई है। जबकि जो अशोक मिश्रा हैं, इनकी नियुक्ति अभी हाल ही में एमएफआईएन यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस नेटवर्क इसके सीईओ के रूप में की गई है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट है, झारखंड में लॉकडाउन के नियमों का पालन नहीं करने वालों को कितने साल की जेल हो सकती है? तो देखिए, इन्हें जेल हो सकती है दो साल की। जेल तो होगी दो साल की, लेकिन इसके अलावा भी एक लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत के हर राज्य में कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और इसके लिए जो सरकार है ये भी अपना सख्त रवैया अपना रही है ताकि लोगों में डर पैदा हो सके और वे अपनी सेफ्टी के लिए अवेयर हों। और इसी के लिए झारखंड में अब एक नया नियम निकाला गया है जिसके अनुसार यदि लॉकडाउन के नियमों का पालन नहीं किया जाता, उल्लंघन किया जाएगा, तो व्यक्ति को दो साल की जेल हो सकती है, साथ ही एक लाख रुपए तक का जुर्माना भी वसूला जाएगा। यदि हम बात करें झारखंड की तो कैपिटल क्या है? रांची। मुख्यमंत्री कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं हेमंत सोरेन। गवर्नर है Draupadi Murmu. Important national park यदि हम बात करें तो बेतला नेशनल पार्क और हजारीबाग नेशनल पार्क, ये दोनों ही स्थित है झारखंड में ही। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा पान मसाला को बैन किया गया है। और पान मसाला ये झारखंड में कब तक के लिए बैन किया गया है? एक साल तक के लिए। साथ ही कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान, यानी कि जब लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन के दौरान झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा प्रज्ञाम एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया था। किस लिए? ई पासेस जारी करने के लिए। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, पुदुचेरी सरकार ने कोरोना से मरने वाले व्यक्तियों के परिजनों को निम्न में से कितनी आर्थिक सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है एक लाख रुपए तक की राशि। तो देखिए, पुदुचेरी के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम क्या है? तो ये है वी नारायण स्वामी। और इन्हीं के द्वारा ये घोषणा की गई है कि यदि कोरोना वायरस से यदि कोई व्यक्ति मरता है पुदुचेरी में तो उनके परिजनों को एक लाख रुपए तक की सहायता राशि दी जाएगी CM राहत कोष से, यानी कि मुख्यमंत्री राहत कोष से। तो देखिए, भारत में केस तो बढ़ रहे हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि जो रिकवरी रेट है ये भी लगातार बढ़ते जा रहा है। प्रेजेंट टाइम में इंडिया का जो रिकवरी रेट है ये है 63.18%। तो देखिए, केस की यदि हम बात करें तो भारत में लगभग 13 लाख कोविड नाइन्टीन के केस आ चुके हैं और इसमें तकरीबन 8 लाख लोग ठीक भी हो चुके हैं। तो जो रिकवरी रेट है ये भी लगातार बढ़ते जा रहा है। यदि हम बात करें पुदुचेरी की तो मुख्यमंत्री अभी मैंने बताया है वी नारायण स्वामी है। पुदुचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर ये कौन है? तो ये है किरण बेदी जी। किरण बेदी जी जो कि भारत की पहली महिला IPS ऑफिसर भी है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पंचायती चुनाव में महिलाओं को 50% आरक्षण प्रदान करने के लिए बिल लाने का फैसला किया है? तो ये फैसला किया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। और ये बिल कब लाया जाएगा? तो देखिए, कोरोना के कारण ये तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन जब भी अगला विधानसभा सत्र आयोजित किया जाएगा तब ये बिल लाया जाएगा, जिसमें कि पंचायती चुनाव में महिलाओं को 50% आरक्षण देने की बात कही गई है। और इसी की घोषणा की गई है हरियाणा के डिप्टी CM दुष्यंत चौटाला जी के द्वारा।
दुष्यंत चौटाला, जो कि हरियाणा के डिप्टी CM तो है ही, साथ ही राज्य के ग्रामीण विकास, पंचायती राज मामलों के मंत्री भी हैं। इन्होंने ये घोषणा की है। तो देखिए, यहाँ से इंपॉर्टेंट है पंचायती राज। तो देखिए, यदि हम बात करें पंचायती राज की तो ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा टॉपिक है। इसके हम केवल की पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आपसे पूछा जाए कि पंचायती राज का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है, तो ये किया गया है भाग नौ में। इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट समितियां बता रही हूँ, जो कि एग्जाम का पार्ट बनती भी है। इसे आप ट्रिक से याद रख सकते हैं। कुल चार समितियां हैं, आप ऐसे याद रख सकते हैं बैग्स, यानी कि बलवंत राय मेहता समिति, अशोक राय मेहता समिति, जीवी के धर समिति और सिंघवी समिति। इनके बारे में एक एक फैक्ट मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जो बलवंत राय मेहता समिति थी, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि बलवंत राय ये थे कौन, तो ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे और इन्हीं के बेटे थे अशोक राय मेहता। जो बलवंत राय मेहता जी थे, इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायत की सिफारिश की थी, यानी कि तीन स्तर में पंचायत होना चाहिए, जिला, ब्लॉक और ग्राम। इनके जो बेटे थे अशोक राय मेहता, इन्होंने द्विस्तरीय पंचायत की सिफारिश की थी। दो स्तर कौन-कौन से? जिला पंचायत और मंडल पंचायत। इसके बाद जो जीवी के धर समिति थी, इन्होंने क्या सिफारिश की थी कि पाँच साल में पंचायतों का चुनाव किया जाए, ये सिफारिश की थी जीवी के धर समिति ने। जबकि जो सिंघवी समिति थी, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी समिति ने सिफारिश की थी कि पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया जाए। और इसी समिति के आधार पर जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था उन्नीस सौ बयानवे का, इसके अंतर्गत जो पंचायत था इसे संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। आप मैप में देख सकते हैं, ये है हरियाणा। हरियाणा की यदि बात की जाए तो कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। जो चंडीगढ़ है ये भारत का पहला कैरोसिन मुक्त शहर है, जबकि कैरोसिन मुक्त जिला पहला ये है गुजरात का गांधीनगर। मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है मनोहर लाल खट्टर। उप मुख्यमंत्री अभी मैंने बताया है दुष्यंत चौटाला। गवर्नर है Satyadev Narayan Arya. Important national park है दो जो कि एग्जाम का पार्ट बनते हैं। एक तो है सुल्तानपुर नेशनल पार्क, दूसरा है कलेसर नेशनल पार्क। ये दोनों ही स्थित है हरियाणा में। आप यहाँ पास देख सकते हैं, ये है फरीदाबाद। फरीदाबाद से रिलेटेड आप क्या याद रख सकते हैं? जो प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय सूरज कुंड मेला है ये इसी फरीदाबाद हरियाणा में आयोजित किया जाता है। कल मैंने आप लोगों से पूछा था किस राज्य के मुख्यमंत्री को पॉल हैरिस फेलो सम्मान से सम्मानित किया गया। राइट आंसर था तमिलनाडु के CM को। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, आईसीसी के लार प्रतिबंध का उल्लंघन करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो अभी के अभी इसे एक लाइक कीजिए और एक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.